जय हिंद दोस्तों। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन, सरफेस एरियाज एंड वॉल्यूम्स। तो दोस्तों आपके एग्जाम में यहां से पांच नंबर का प्रश्न पूछा जाएगा। जैसा कि मैंने आपको इसके पहले वीडियो में बताया था, जब मैं आपको बता रहा था वृत्तों से संबंधित क्षेत्रफल के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो वहां पर भी मैंने आपको बताया था पांच नंबर का प्रश्न उससे भी आएगा। तो टोटल दस नंबर का प्रश्न आपका मेंसुरेशन से आता है। मेंसुरेशन में आपके दो चैप्टर हैं, वृत्तों से संबंधित क्षेत्रफल और दूसरा है पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन, जो आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। यदि आप इन दोनों चैप्टरों को अच्छे से तैयार कर लेते हो, दोनों चैप्टरों का मतलब वृत्तों से संबंधित क्षेत्रफल और पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन, इन दोनों चैप्टरों को अगर आप अच्छे से तैयार कर लेते हो तो 10 नंबर यहाँ इन दोनों चैप्टरों से आपको मिल जाएगा। दोस्तों वो नंबर आप कैसे प्राप्त करेंगे एग्जाम में, किस तरीके से सॉल्व करेंगे क्वेश्चन को, मैं आपको बताता हूं। देखिए अभी आपका एग्जाम सस्पेंस में चल रहा है, होगा या नहीं होगा इसको आप भूल जाइए। आपको पढ़ना है, अपने गोल पर टारगेट करना है, आपका गोल क्या है उसको सोच कर चलना है, चलना है, ठीक है। आप ये सोच कर चलिए कि आपको पढ़ना है, नॉलेज प्राप्त करना है, ठीक है, आपको कुछ सीखना है। सीखने के लिए आप पढ़ते रहिए, एग्जाम होगा तब भी ठीक है, नहीं होगा तब भी ठीक है, लेकिन आप अभी पढ़ते रहिए, ठीक है। आपका मेहनत बेकार नहीं जाना चाहिए, इतना याद रखिएगा, ठीक है। एग्जाम हम लोग कराएंगे, प्रयास करेंगे आपका एग्जाम हो, चाहे जो प्रक्रिया करना पड़ जाए आपके लिए हम लोग लड़ेंगे, ठीक है। बस आप तैयारी करते रहिए, एग्जाम आपका हम लोग मेहनत करके आप लोग का एग्जाम हम करवाएंगे तो करवाएंगे, ठीक है, याद रखिएगा। पहले आप इसको तैयार रखिए, पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन। तो ध्यान दीजिए दोस्तों, यहां से पांच नंबर का प्रश्न आएगा। पांच नंबर का प्रश्न इस चैप्टर से, पांच नंबर इसके पहले जो चैप्टर है मैंने बताया वृत्तों से संबंधित क्षेत्रफल, तो टोटल दस नंबर का प्रश्न यहां से बनने वाला है। तो चलिए बारी बारी सभी प्रश्नों को कर लेते हैं। और दोस्तों अगर आप चैनल पर पहली बार नए हो तो मैं आपको एक मैसेज देना चाहूंगा। मैसेज यह है कि जितने भी क्वेश्चन सॉल्व कराए जा रहे हैं, देखिए आपके एग्जाम में सेम टू सेम ऐसे ही फंसेंगे या तो इसी के आधार पर क्वेश्चन आएंगे, इससे हटकर आपके एग्जाम में क्वेश्चन नहीं आएगा जिस तरीके का क्वेश्चन यहां पर कराया जा रहा है, ठीक है। आपको इसमें ट्रिक बता दिया जाएगा, क्वेश्चन सॉल्व करने का तरीका बता दिया जाएगा, बेसिक कंसेप्ट और ट्रिक दोनों बता दिया जाएगा। आपको जैसा उचित लगे आप वैसा सॉल्व करिएगा, ठीक है। लेकिन आपको मैं ऐसा एक ट्रिक बताने वाला हूं पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन के चैप्टर में कि आप इसके क्वेश्चनों को आसानी से सॉल्व कर लोगे, ठीक है। जो बच्चे उस ट्रिक को नहीं जानते वो परेशान हो जाते हैं कि ऐसे क्वेश्चनों को हम कैसे सॉल्व करें, लेकिन आपको परेशान नहीं होना है क्योंकि आप एजुकेशन Your Future चैनल के स्टूडेंट हो, ठीक है। तो आपको डट कर क्वेश्चन को सॉल्व करना है। कैसे सॉल्व करना है मैं बताता हूं। पहले तो इस क्वेश्चन को आप तैयार रखो। देखिए यहां से बहुविकल्पी भी क्वेश्चन एक दो पूछा जा सकता है। तो बहुविकल्पी क्वेश्चन आपका है क्या, बोला है एक ठोस को एक आकृति से दूसरी आकृति में रूपांतरित करने पर नई आकृति का आयतन होगा, यहां पे आयतन होगा। ए बढ़ेगा, बी घटेगा, सी समान होगा, डी दो गुना हो जाएगा। तो ध्यान दीजिए दोस्तों, आप समझिए, एक ठोस को एक आकृति से दूसरी आकृति में रूपांतरित करने पर नई आकृति का आयतन क्या बढ़ जाएगा? नहीं। घट जाएगा? जी नहीं। समान होगा? जी हाँ। अब आप सोचेंगे समान कैसे होगा, तो चलिए इसको भी हम आपको समझा देते हैं। देखिए, एक कोई ठोस गोला है, ठीक है। अब एक ठोस गोला है, मान लीजिए ये कितने केजी का है, एक केजी का है, ठीक है। अब इसको हम पिघलाकर किसी चौकोर आकृति में ढाल देते हैं, दूसरी आकृति में। दूसरी आकृति आप कोई भी आकृति देते हो, चौकोर, त्रिकोण, ठीक है। तो मान लीजिए ये भी एक केजी का होगा। अब इसको पिघलाकर इसको इसमें ढालेंगे तो आकृति यहाँ पे आयतन तो समान ही रहेगा, वेट तो इसका समान ही रहेगा ना। जैसे ये एक केजी का है तो ये भी आकृति इसका एक केजी का ही बनेगा। अर्थात कहने का मतलब किसी भी ठोस आकृति को उसको दूसरी आकृति में रूपांतरित करने यानी बदल देने पर एक नई आकृति का आयतन जो होगा वह क्या होगा, समान ही होगा, न तो बढ़ेगा न तो घटेगा। याद रखिएगा इसका क्या होगा दोस्तों, आयतन समान होगा। क्लियर हो गया फर्स्ट क्वेश्चन। चलिए सेकेंड क्वेश्चन को आप देख लीजिए। सेकेंड क्वेश्चन में आपसे बोल रखा है, एक लंब वृत्तीय बेलन के आधार पर क्षेत्रफल 9 पाई वर्ग सेंटीमीटर है, तो उसके आधार का व्यास क्या होगा। ध्यान दीजिए क्वेश्चन में क्या बोल रखा है, एक लंब वृत्तीय बेलन के आधार पर क्षेत्रफल 9 पाई वर्ग सेंटीमीटर है, तो उसके आधार का व्यास, आधार का व्यास क्या होगा। यहां पर आपसे व्यास पूछा गया है। क्या पूछा गया है, व्यास पूछा गया है। तो ध्यान दीजिएगा दोस्तों, जब व्यास पूछा गया है तो इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे, ध्यान दीजिएगा। यहां पर व्यास पूछा है न कि त्रिज्या, तो थोड़ा कॉमन सेंस लगाइएगा, नहीं तो ऐसे क्वेश्चन में बच्चे क्या होते हैं, गलत कर जाते हैं। ध्यान दीजिए, पहले बोला लंब वृत्ति वेलन के आधार पर क्षेत्रफल, तो जो लंब वृत्ति वेलन का आधार का जो क्षेत्रफल है वह लिख लीजिए। जब सॉल्व करिएगा तो आप पूरा यहां से यहां तक लिखिएगा, लंब वृत्ति वेलन के आधार पर क्षेत्रफल। तो मैं सिर्फ क्षेत्रफल भर लिखकर आपको सॉल्व कराता हूं। यहाँ पे क्षेत्रफल कितना दिया है, नाइन पा, नाइन पाई क्या वर्ग सेंटीमीटर। तो ये तो हो गया आपका क्षेत्रफल। तो बोला है उसके आधार का व्यास क्या होगा, तो लंबवृत्ति बेलन के क्षेत्रफल कितना दिया यहाँ पे, नाइन पाई। आपको एक फार्मूला होगा लंबवृत्ति बेलन का क्षेत्रफल, चलिए यहाँ पे लिख देते हैं या सीधा ऐसे लिखते हैं, वेलन के आधार का क्षेत्रफल। तो वेलन के आधार का क्षेत्रफल क्या होता है दोस्तों? पाई आर स्क्वायर. आपको तो ये फार्मूला पता ही होगा। वेलन के आधार का क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर. अब हमें बताना यहाँ पे व्यास, जब तक त्रिज्या नहीं निकलेगा तब तक हम व्यास नहीं बता पाएंगे। तो त्रिज्या कैसे निकलेगा और कहां पर सोचना है, देखिए सोचना है आपको सिर्फ फार्मूला है लंबवृत्ति वेलन के आधार से रिलेटेड। तो लंबवृत्ति वेलन का आधार का जब क्षेत्रफल दिया है और क्षेत्रफल कितना दिया है नौ पाई, अब क्षेत्रफल का फार्मूला होता है पाई आर स्क्वायर. तो अगर हम इसको लेकर आर यहां से निकाल लें तो व्यास आसानी से हमें मिल जाएगा। कैसे, ध्यान दीजिए, बेलन के आधार का क्षेत्रफल का जो फार्मूला होता है वो होता है पाई आर स्क्वायर, और यहाँ पे क्षेत्रफल दिया है कितना नाइन पाई, ठीक है, और बराबर में हो जाएगा पाई आर स्क्वायर. अगर हम आर प्राप्त कर लें तो व्यास आसानी से हमें मिल जाएगा। तो यहां पर निकाल लेंगे आर स्क्वायर बराबर पाई चला जाएगा कहां, बटे में, तो नाइन पाई अपान क्या हो जाएगा पाई, पाई से पाई यहां पे आपका क्या हो जाएगा कैंसिल हो जाएगा, तो आर स्क्वायर बराबर हमें मिल जाएगा नाइन। लेकिन हमें आर नहीं चाहिए, हमें यहां देखिए आर स्क्वायर बराबर अगर हम इसको कर दे क्या तीन का स्क्वायर, तो स्क्वायर से स्क्वायर कैंसिल, आर बराबर मिल जाएगा कितना तीन। तो हमें आर नहीं चाहिए। अब आर बराबर तीन आ गया तो तीन सेंटीमीटर को आप राइट मत कर दीजिएगा। आपसे पूछा है व्यास, तो व्यास जो होता है, व्यास जो होता है वो त्रिज्या का कितना गुना होता है, दो गुना। तो त्रिज्या कितना निकला है तीन, तो यहां आप लिखिए तीन गुणते दो, तो तीन दूनी छह, तो छह सेंटीमीटर आपका प्राप्त हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर डी यहां पे राइट हो जाएगा, क्योंकि आपसे व्यास पूछा था न कि त्रिज्या। त्रिज्या तीन सेंटीमीटर आया है, तीन ऑप्शन में भी दिया गया है। अभी आप ऑप्शन तीन को ही टिक कर देते, अर्थात तीन सेंटीमीटर टिक कर देते तो आपका क्वेश्चन भी रॉन्ग हो जाता है। इतना क्वेश्चन ध्यानपूर्वक पढ़िएगा कि व्यास पूछा है या त्रिज्या। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ेंगे ना तो क्वेश्चन आपको खुद इंडिकेट किया रहेगा कि आपको उसको किस दिशा में किस तरीके से सॉल्व करना है, ठीक है। क्वेश्चन आपको खुद बताया रहता है। अभी दो चार क्वेश्चन देखेंगे ना तो ये चैप्टर आपको एकदम इजी लगने लगेगा। इतना सिंपल सा तरीका मैं बता दूंगा क्वेश्चनों को सॉल्व करने का कि आप जिंदगी भर नहीं भूलोगे और एकदम सिंपल सा इस चैप्टर का क्वेश्चन लगने लगेगा, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री को। अब देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर थ्री, मैंने उस तरफ पेज के उस तरफ बताया था, यहाँ पे सीमट आया दोस्तों, इसके लिए सॉरी। देखिए अब यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थ्री है। अब ऐसे बड़े-बड़े क्वेश्चन जब आएंगे आपके सामने तो आप घबरा जाओगे कितना लंबा क्वेश्चन हम कैसे सॉल्व करें। पहले बच्चों का माइंडसेट यही होता है कितना लंबा क्वेश्चन हम इसको कैसे सॉल्व करेंगे। तो दोस्तों लंबा, जितना लंबा होता है उतना ही आसान होता है क्वेश्चन, और जितना ही छोटा क्वेश्चन होता है उतना ही खतरनाक होता है। तो लंबे क्वेश्चन को तो और आसान तरीके से सॉल्व किया जा सकता है। देखिए मैं आपको ट्रिक बताता हूं, पहले तो आप पूरी क्वेश्चन को पढ़ जाइए। चलिए हम पढ़ लेते हैं।
पानी से पूरी भरी हुई एक अर्धगोलाकार टंकी को एक पाइप द्वारा तीन सही चार बटे सात लीटर प्रति सेकंड की दर से खाली किया जाता है। यदि टंकी का व्यास तीन मीटर है तो वह कितने समय में आधी खाली हो जाएगी? और यहाँ पे पाई बराबर आपको ले लेना है बाईस बटे सात। आवश्यकता अनुसार यहाँ पर दे दिया है पाई, आवश्यक पाई का मान आप बाईस बटे सात ले सकते हो। बात उसकी बाद में करेंगे, पहले क्वेश्चन कैसे सॉल्व करेंगे उसको हम देखते हैं। बोला पानी से पूरी भरी हुई एक अर्ध गोलाकार टंकी है। गो कैसा टंकी है दोस्तों? अर्ध गोलाकार। कोई टंकी है जो अर्ध गोलाकार है और टंकी को एक पाइप द्वारा तीन सही चार बटे सात लीटर प्रति सेकंड की दर से खाली किया जाता है, यानी एक सेकंड में तीन सही चार बटे सात लीटर पानी निकाला जाता है। यदि टंकी का व्यास कितना मीटर है? तीन मीटर है, तो वह कितने समय में आधी खाली हो जाएगी? सिर्फ पूछ रहा है आपसे समय, तो समय कैसे निकलेगा आप ध्यान दीजिए, कैसे निकलेगा। सबसे पहले आप क्या क्या दिया है उस मान को लिख लीजिए, ठीक है। दिया क्या है यहां पर, सबसे पहले हम टंकी का व्यास लिखेंगे। टंकी का व्यास कितना दिया है? तीन मीटर। तो आप लिखिए व्यास, व्यास कितना दिया है? तीन मीटर। लेकिन व्यास इसलिए दिया रहता है ताकि आप त्रिज्या निकाल सको, क्योंकि यहां पे अर्ध गोलाकार की बात किया है तो अर्ध गोलाकार के आयतन का फार्मूला लगेगा, क्योंकि जब भी टंकी की बात करेगा तो पहले हम आयतन निकालेंगे, ठीक है। आयतन जब निकाल लेंगे तो आधी जो टंकी खाली हुई है कितने समय में खाली हुई, वहां वहां पे गुणा करेंगे तो आधी टंकी में कितनी पानी पानी बची है और कितना खाली हुआ वो निकाल लेंगे। उसके बाद आपका क्वेश्चन एकदम सरल हो जाएगा, आसान हो जाएगा। कैसे, ध्यान दीजिए। सबसे पहले आप समझिए व्यास तीन मीटर दिया गया है उस टंकी का, तो व्यास तीन मीटर दिया है, अगर इसके माध्यम से हम त्रिज्या निकालें तो त्रिज्या निकालने के लिए ही तो व्यास दिया गया है, तो त्रिज्या बराबर होता है व्यास का आधा, अर्थात दो तीन बटे कितना हो जाएगा दो मीटर। आपको तो फार्मूला याद ही होगा, त्रिज्या बराबर होता है व्यास बटे दो, तो व्यास का मान मैंने डायरेक्ट रख दिया तीन और दो नीचे हो जाएगा, तो अर्थात ये मीटर में है तो आप मीटर लिख दीजिए। अब आप यहां पर ध्यान दीजिए, बोल रहा है कि जो पाइप है वो तीन दशमलव सात लीटर प्रति सेकंड में खाली करा, अर्थात एक सेकंड में कितना, एक सेकंड में कितना पानी, मैं यहां पर लिखिए एक सेकंड में टंकी खाली होगा, तो एक सेकंड में टंकी खाली होगा, कितना खाली होगा, तो यह होता है तो कितना खाली होता है, तीन सही चार बटे सात लीटर, इतना पानी एक सेकेंड में खाली होता है। अर्थात ये सही के रूप में, तो इसको सही बना लीजिए, भिन्न के रूप में बना लीजिए। सात के इक्कीस चार पच्चीस, पच्चीस बटे सात लीटर पानी क्या करता है दोस्तों, ये पाइप एक सेकेंड में खाली करता है। तो पहले हम पूरी टंकी का आयतन निकाल लेते हैं, इतना तो वैल्यू आपका दिया ही गया था। अब हम निकालेंगे टंकी कैसा है, अर्ध गोलाकार। इतना ध्यान दीजिएगा, ये गोलाकार है या अर्ध गोलाकार है, आयतनकार है, लंबवृत्त है, शंकु के आकार का है, ये सब ध्यान दीजिएगा। यही आपको इंडिकेट करेंगे कि कौन सा फार्मूला आपको यूज करना है। तो यहाँ पर निकालेंगे अर्ध गोलाकार टंकी का आयतन। तो अर्ध गोलाकार टंकी का आयतन का जो फार्मूला होगा two upon three pi R क्या होता है, क्यूब होता है। ये फार्मूला होता है टंकी के आयतन अर्थात अर्धगोलाकार के आयतन का। चलिए यहां पर हम मान रखते हैं दो बटे कितना है, तीन है, तीन रखिए। पाई का मान मैंने बोला था आवश्यकता अनुसार बाईस बटे सात आप ले सकते हो, क्वेश्चन खुद आपको इंडिकेट किया है, ठीक है। आर क्यूब अर्थात त्रिज्या, त्रिज्या का क्यूब तीन बटे दो है, तो तीन बटे दो का क्यूब करेंगे, अर्थात हम तीन बटे दो को हम कितनी बार लिख सकते हैं, तीन बार लिख सकते हैं, क्योंकि घात में तीन है, ठीक है। अब ध्यान दीजिए, तीन से तीन कैंसिल, दो से दो कैंसिल, जो कटेगा उसको भी आप कैंसिल कर दीजिए, ठीक है। और दो से बाईस कैंसिल, दो एक का दो, दो एक का दो, ठीक है। तो अर्थात ऊपर जितना बच रहा है उसका गुणा कर लो। देखिए यहाँ बच रहा है तीन त्रिक के नौ और नौ ग्यारह में, यानी ग्यारह नौ निन्यानवे, अर्थात क्या आ जाएगा निन्यानवे और नीचे सात और दूनी चौदह। तो इतना ये क्या आ जा रहा है, मीटर क्यूब आ जा रहा है, ठीक है। आयतन कितना निकलेगा इसका, इतने मीटर क्यूब का इसका आयतन है, ठीक है। कितना है दोस्तों इसका जो आयतन है, आयतन हमेशा किसमें निकलेगा, मीटर में। क्वेश्चन मीटर में दिया है तो मीटर में निकलेगा, सेंटीमीटर में दिया होता तो यहाँ पे सेंटीमीटर लिखते, ठीक है। कैसे आया समझ में आ रहा ना, देखिए ग्यारह तिया तैंतीस तिया निन्यानवे और सात दूनी चौदह, जो बचा था यहाँ पे इतना क्या हो गया, अर्ध गोलाकार टंकी का आयतन निकला, ठीक है। लेकिन हमसे अर्ध गोलाकार टंकी का आयतन नहीं पूछा है, हमसे पूछा है टंकी आधी खाली हो जाएगी तो कितना समय लगेगा। तो आधी टंकी खाली करने के लिए कितना, तो यहां पर लिखिए उस पानी का आयतन जिसे आधी खाली किया जाता है, ठीक है। अर्थात हम लिखते हैं सिर्फ डायरेक्ट आधी खाली करने में, ठीक है। तो आधी खाली करनी है तो आधी खाली हो तो आधी खाली हो उस पानी टंकी का आयतन बताना जब वो क्या हो, आधी खाली हो। तो पूरी आयतन कितनी है, निन्यानवे बटे चौदह मीटर क्यूब है। लेकिन जब आधी खाली हो जाएगी तब आपको आयतन बताना है, तभी तो क्लियर हो पाएगा कि कितना लीटर पानी उसमें बचा है या कितना लीटर पानी खाली हो गया। आधा खाली होने का मतलब उतना पानी या तो मान लीजिए बचा है या तो खाली हो गया है। तो यहाँ पर हम क्या कर लेंगे, इसका गुणा कर लेंगे, ठीक है। तो निन्यानवे एक का निन्यानवे और यहाँ पे चौदह दूना अट्ठाईस, इतना क्या हो जाएगा, ये मीटर क्यूब हो जाएगा। लेकिन हमें दोस्तों पानी जो होता है वो मीटर में नहीं लीटर में होता है, अर्थात यहाँ पे निन्यानवे बटे अट्ठाईस को ज्यों का त्यों लिखकर एक हजार से हम कर देंगे क्या, गुणा, क्योंकि एक हजार मीटर बराबर एक हजार क्या हो जाए, यहाँ पे एक लीटर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे लीटर में चेंज करने के लिए मैंने क्या किया, एक हजार से गुणा कर दिया। तो अब इसका ऊपर टोटल जब गुणा करेंगे तो क्या आएगा दोस्तों, निन्यानवे का निन्यानवे और तीन जीरो लग जाएगा और नीचे बच जाएगा क्या, अट्ठाईस। इतना लीटर अब पानी उसमें क्या है, बचा है, या तो कह लीजिए क्या है, खाली हो गया, ठीक है। क्योंकि आधी टंकी की बात कर रहा है तो आधी आप मान लीजिए खाली हो गया या तो बचा है। लेकिन यहां पर जो बात हो रही है खाली होने की, तो खाली होने की बात हो रही है तो मान लीजिए इतना लीटर पानी क्या हो रहा है, खाली हो रहा है। लेकिन कितने समय में होगा, कितना हो, इतना लीटर पानी कितने समय में होगा, आपसे समय पूछा है, तो चलिए हम समय निकाल लेते हैं। तो आप यहां पे लिखोगे एक सेकंड में कितना पानी खाली हो रहा है। देखिए मैंने यहां पे लिख रखा है एक सेकंड में टंकी खाली कर रहा है पाइप जो है वो तीन सही चार बटे सात अर्थात पच्चीस बटे सात लीटर पानी खाली कर रहा है। तो इतना लीटर पानी कर, खाली करने में कितना समय लगेगा ये आप निकाल लीजिए। तो निन्यानवे हजार बटे अट्ठाईस लीटर क्या पानी खाली होगा, पानी खाली होगा कितने समय में खाली होगा ये बताना है। तो चलिए खाली होगा तो आप लिख दीजिए निन्यानवे हजार बटे अट्ठाईस, ठीक है। अब कितना समय खाली हो रहा है कितने समय में, तो मैंने आपको यहां देखिए एक सेकंड में कितना लीटर खाली हो रहा था, पच्चीस बटे सात। तो पच्चीस बटे सात से अगर हम यहाँ पे भाग दे दें तो पूरी समय हमें मिल जाएगी। चलिए ठीक है, यहाँ पे हम पच्चीस बटे सात से भाग दे देंगे क्योंकि इतना लीटर पानी खाली हो करना है तो एक सेकेंड में इतना खाली हो रहा है तो एक सेकेंड में भाग, जब इतने से भाग दे देंगे तो कितने सेकेंड में इतना पानी खाली हो रहा है हमें मिल जाएगा, ठीक है। तो आप ऐसा काम करिए, बटे का बटा जो होता है वो चला जाता है सबसे ऊपर, अर्थात सात का ऊपर गुणा हो जाएगा, पच्चीस का अट्ठाईस में गुणा हो जाएगा। तो कहने का मतलब यहाँ पे निन्यानवे हजार गुणते सात हो जाएगा और अट्ठाईस गुणते कितना हो जाएगा, पच्चीस, ठीक है। तो सात से काटेंगे, सात चौके अट्ठाईस और पच्चीस चौका कितना हो जाएगा, सौ। तो पच्चीस चौका यहाँ पे सौ हो जाएगा, जीरो से जीरो, जीरो से जीरो क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ पे पूरी कट गया तो बचा नौ सौ, नौ सौ नब्बे सेकेंड। नौ सौ नब्बे सेकेंड में ये इतनी पूरी टंकी, आधी टंकी क्या हो जाएगी, खाली हो जाएगा। अर्थात निन्यानवे हजार बट्टे अट्ठाईस लीटर जो पानी है इतने सेकेंड में क्या हो जा रहा है, खाली हो जा रहा है। तो आप आंसर यहीं पर भी कर सकते हो, चाहे तो आप इसको मिनट में चेंज करना चाहो तो साठ से यहां पर आप भाग दे सकते हो, अर्थात नौ सौ नब्बे बटे साठ कर दो, जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा, तीन से काटेंगे तीन दूनी छः, तीन त्रिक्का नौ, तीन त्रिक्का नौ, अर्थात क्या हो जाएगा तैंतीस बटे दो। अब तैंतीस में दो से आप भाग दे दो, जो आएगा दशमलव में आप मान लिख दो, तो दो से काटोगे यहाँ पे दो एक का दो, एक बचेगा तेरह, दो, और यहाँ पे दो छंग बारह, एक बचेगा, दशमलव लगेगा, जीरो बढ़ेगा, दो पंचे दस, पूरी तरीके से यह कट गया। तो कितना मिनट आ रहा है इसको कैंसिल करने पर? पूरा कैंसिल करने पर सोलह दशमलव पाँच मिनट में ये क्या हो रहा है, इतना आधी टंकी खाली हो जा रहा है। तो इतनी एक सेकेंड में जब पानी तीन दशमलव सात लीटर, तीन सही चार बटे सात लीटर निकल रहा है, तो सोलह दशमलव पाँच मिनट में निन्यानवे हजार बट्टे अट्ठाईस लीटर खाली किया जा सकता है, अर्थात आधी टंकी इतने समय में खाली हो जाएगा। यही आपसे पूछा था। ठीक है दोस्तों, उम्मीद करता हूं आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया। तो ऐसे क्वेश्चनों को आप तैयार रखें, ऐसे ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएंगे, आप तैयार रखिए किस, किस तरीके से सॉल्व करना है। और इस पूरे क्वेश्चन को सेम टू सेम आप लिख लीजिए, सॉल्व कर लीजिए, एक नहीं सात बार सॉल्व करिए, अच्छे से इसको दिमाग में रिलोड, रिलोड कर लीजिए। और याद रखिएगा ऐसे ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएंगे, थोड़े बहुत मान को चेंज करेगा, नहीं तो सेम टू सेम ऐसे ही क्वेश्चन आएंगे, याद रखिएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को हम देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर को। अब देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर, इसको भी आप ध्यान से देखिए। बोला क्या, पहले मैंने क्या बताया कि आप पूरे क्वेश्चन को पढ़ जाओ, ये क्वेश्चन आपको खुद रास्ता दिखाएगा कि आपको इसको कैसे सॉल्व करना है। तो पहले हम पूरे क्वेश्चन को पढ़ जाते हैं। बोला है एक ठोस लकड़ी का खिलौना एक अर्धगोली आधार पर समान आधार त्रिज्या के शंकु को रख कर बनाया गया है। अर्धगोले की त्रिज्या तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर है तथा खिलौने को बनाने में लगी लकड़ी का कुल आयतन एक सौ छाछठ सही पाँच बटे पाँच बटे छः क्या है दोस्तों, घन सेंटीमीटर है। खिलौने की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। तो आपको पूरे खिलौने की ऊंचाई बतानी है। अब खिलौना कैसे कैसे बनाए, थोड़ा मैं आपको चित्र के माध्यम से समझाना चाहूंगा, ठीक है, समझिए। एक ठोस लकड़ी का खिलौना है, एक अर्धगोली आधार पर, यानी कोई अर्धगोली क्या है, लकड़ी है, ठीक है। तो अर्धगोला कुछ इस तरीके से मान लीजिए, ये अर्धगोला क्या है, आधार है, ठीक है। इस अर्धगोली आधार पर ध्यान दीजिए, समान आधार त्रिज्या के, अर्थात इसकी समान आधार जो रहेगी वो त्रिज्या इसकी क्या रहेगी, समान त्रिज्या मध्य में होती है, तो यही मान लीजिए त्रिज्या इसकी होगी, ठीक है। अब ये पूरा गोला बना देंगे तो इसकी त्रिज्या कितनी दिख रही है, तीन दशमलव पांच सेंटीमीटर, ठीक है।
आधार त्रिज्या के शंकु को रखकर बनाया गया है। अब इसी पर एक शंकु रख दिया गया है, त्रिज्या क्या है, समान है इस अर्ध गोले पर। तो ये कुछ इस तरीके से एक क्या है, खिलौना है, ठीक है। अब यहां पर ये क्या है दोस्तों, शंकु रख दिया गया है। तो यहां से यहां तक ये इसकी क्या हो जाएगी, त्रिज्या हो जाएगी, जो दिया है तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर है। तो ये त्रिज्या हो गया कितना, तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर, ठीक है। फिर बोल रहा है तथा खिलौने को बनाने में लगी लकड़ी का कुल आयतन, इतना सेंटीमीटर पूरी लकड़ी लगाया, शंकु को लेकर और अर्ध गोले को लेकर पूरा इतना लकड़ी लगाया, तो खिलौने की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। तो पूरे खिलौने की आपसे क्या पूछ लिया है, ऊंचाई पूछ लिया है, ठीक है। अर्थात यहां से यहां तक पूरी ऊंचाई पूछ लिया है। तो मान लेते हैं पूरे खिलौने की जो पूरी ऊंचाई है क्या है दोस्तों, सेंटीमीटर में क्वेश्चन दिया है, तो मान लेते हैं कैपिटल एच सेंटीमीटर है पूरे खिलौने की ऊंचाई, ठीक है। और ध्यान दीजिए ये त्रिज्या तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर इधर से है तो तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर इधर भी होगा और तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर इधर भी त्रिज्या होगा, क्योंकि ये अर्ध गोलाकार है, गोला में त्रिज्या क्या होते हैं, समान होते हैं, ठीक है। अगर पूरा गोला है, जैसे मान लीजिए सपोज that हम यहाँ समझा देते हैं, ये एक गोला है, ठीक है। अब केंद्र से त्रिज्या लिया जाता है तो इधर से त्रिज्या जितना रहेगा उधर इतना भी रहेगा, इधर भी इतना रहेगा, इधर भी, चारों तरफ त्रिज्या क्या रहेंगे, बराबर रहेंगे। तो उसी प्रकार ये आधा गोला है, यहीं तक गोला है, तो त्रिज्या जितना होगा तो इधर भी तो समान ही होगा केंद्र से। तो यहाँ पे तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या इधर समान है। अब हम पहले निकालेंगे शंकु की ऊंचाई, ठीक है। शंकु की ऊंचाई हम मान लेते हैं स्मॉल एच, ठीक है। तो स्मॉल एच और इसको जोड़ देंगे तो पूरी ऊंचाई हमें मिल जाएगी। अभी कैसे सॉल्व किया जाएगा, चलिए हम आपको सिंपल सी भाषा में समझाते हैं। सबसे पहले आप देखिए यहां पर क्या दिया है, कुल आयतन दिया गया, ठीक है। तो सबसे पहले आपने क्या क्या किया उसको लिख लीजिए। सबसे पहले मैंने क्या किया है, यहाँ पूरी आकृति को बना दिया है और शंकु की ऊंचाई को मान दिया है क्या, यहाँ पर लिखिए माना शंकु की ऊंचाई, ठीक है, शंकु की ऊंचाई। तो शंकु की ऊंचाई आपने क्या माना है उसको हम यहाँ पर लिखते हैं। तो शंकु की ऊंचाई को मैंने माना है एच, और क्वेश्चन सेंटीमीटर में दिया है तो यानी अर्थात यह भी क्या होगा, एच सेंटी, स्मॉल एच माना है, ठीक है। पूरे खिलौने की ऊंचाई आपसे पूछा है, मैंने शंकु की मान दिया स्मॉल एच, पूरे खिलौने की पूरी इस कैपिटल एच, ठीक है। और जब स्मॉल एच निकल जाएगा तो इसमें तीन दशमलव पाँच हम जोड़ देंगे, पूरा हमें ऊंचाई मिल जाएगा, ठीक है। तो पूरी पहले आप यहाँ ध्यान दीजिए, स्मॉल एच मैंने मान लिया शंकु की ऊंचाई और त्रिज्या दिया है, तो त्रिज्या को आप लिख लीजिए, ठीक है। त्रिज्या कितना दिया है, तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर। अगर हम यहां से दशमलव हटा दें तो क्या हो जाएगा दोस्तों, पैंतीस बटे दस हो जाएगा, क्योंकि दशमलव के बाद एक अंक है, एक नीचे जीरो बढ़ जाएगा। तो पाँच सते पैंतीस, पाँच दूनी दस, अर्थात सात बटे दो सेंटीमीटर हमें मिल जाएगा क्या, त्रिज्या। क्लियर हो गया। चलिए आगे देख लेते हैं।
अब यहां पर इतना हमें मिल गया त्रिज्या, तो लकड़ी का आयतन दिया है, यहां पर लकड़ी का आयतन दिया है, तो हम लिख लेंगे लकड़ी का कुल आयतन, अर्थात खिलौने में जो लग, लकड़ी लगी है उसका हम लिख लेंगे लकड़ी का कुल आयतन। तो लकड़ी का जो कुल आयतन है वह कितना है, हम यहाँ पर लिख लेते हैं। तो लकड़ी का आयतन पूरा टोटल है एक सौ छाछठ सही पाँच बटे छः क्या घन सेंटीमीटर। तो इतना घन सेंटीमीटर ये हो जाएगा लकड़ी का कुल आयतन, ठीक है। अगर इसको ये देखिए सही के रूप में है, अगर इसको हम भिन्न के रूप में चेंज करें तो छचा के छत्तीस पाँच इकतालीस हासिल चार और छः छक्के छत्तीस चार चालीस हासिल चार, छः एक का छः चार दस, अर्थात एक हजार एक और नीचे बचेगा छः, इतना घन सेंटीमीटर आ जाएगा क्या लकड़ी का कुल आयतन। इतना लकड़ी का कुल आयतन इसमें बनाने में लगा है, ठीक है। लेकिन हमसे ऊंचाई पूछ रहा है ना, तो ऊंचाई कैसे निकलेगा, लकड़ी का पूरा आयतन हम यहां पर देख लेते हैं, ठीक है। देखिए ये जो पूरी लकड़ी लगी है दो चीजों से मिलकर लगी है, पहली तो शंकु से और दूसरा अर्धगोला से, ठीक है। तो यहां पर लिखिए खिलौना बनाने में, इस तरीके से लिखिए खिलौना या खिलौने, ठीक है, खिलौना को बनाने में, बनाने में लगी लकड़ी, ठीक है, इस तरीके से लिखिए लगी लकड़ी, ठीक है, खिलौना पूरा बनाने में लगी लकड़ी क्या होगा, पहले तो अर्धगोले का आयतन लगा है तो लिखिए यहां पर अर्ध गोले का आयतन, ठीक है। उसके बाद क्या लगा है, प्लस करिए, उसके बाद आपका लगा यहाँ पे शंकु का आयतन, दो चीजों से मिलकर न बना है क्या, जो ये गोला या खिलौना बना है अर्धगोले से बना है और शंकु से मिलकर बना है, तो लिखिए प्लस शंकु, ठीक है, यहाँ पर लिखिए प्लस शंकु का आयतन, ठीक है। तो ये दोनों चीजों से मिलकर बना है, मैंने यहाँ पर लिख दिया, ठीक है। तो खिलौना या खिलौने, यहाँ लिखिए खिलौने, ठीक है, खिलौने को बनाने में लगी लकड़ी कितना लगा है दोस्तों, एक हजार एक बटे छह घन सेंटीमीटर, ठीक है, बराबर अर्ध गोले का आयतन। तो अर्ध गोले के आयतन का फार्मूला होता है दो बटे तीन पाई आर क्यूब, ठीक है, प्लस शंकु का आयतन, तो शंकु के आयतन का फार्मूला क्या होता है, एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर एच. ऐसा क्यों किया जा रहा है पता है, क्योंकि हम निकालेंगे यहां से स्मॉल एच, स्मॉल एच मिल जाएगा तो हम इन दोनों को जोड़ देंगे, तो ये त्रिज्या जो है तो हमें पूरी ऊंचाई मिल जाएगी, ठीक है। चलिए आगे देख लेते हैं।
तो यहाँ पर एक हजार एक बटे छः बराबर, यहाँ पर देखिए एक बटे तीन क्या हो रहा है, कॉमन दिख रहा है। तो यहाँ से आप क्या करेंगे, एक बटे तीन कॉमन कर लेंगे। क्लियर हो गया। पाई पाई मिल रहा है तो पाई भी कॉमन हो जाएगा। आर क्यूब आर स्क्वायर अर्थात आर स्क्वायर यहाँ से कॉमन हो जाएगा, तो बचेगा क्या यहाँ पे ऊपर टू, और यहाँ पे आर क्यूब में से आर स्क्वायर बाहर हुआ तो एक आर बच जाएगा और प्लस यहाँ पे एच बच रहा है तो एच लिख दीजिए। क्लियर हो गया। चलिए अब यहाँ पर हम मानों को रखते हैं, तो एक हजार एक बटे छः बराबर एक बटे तीन पाई, पाई का मान होता है बाईस बटे सात इंटू आर स्क्वायर, तो त्रिज्या तो आपका दिया ही है कितना, सात बटे दो, तीन दशमलव पाँच दिया था, मैंने उसको चेंज किया किसमें, सात बटे दो में, तो स्क्वायर है तो अर्थात सात बटे दो गुणते सात बटे दो, यानी seven upon two into seven upon two हो जाएगा, ठीक है। फिर यहाँ पे क्या है, टू इंटू फिर त्रिज्या आर है तो आर का मान सेवन अपान क्या हो जाएगा, टू प्लस एच है, तो एच को एच ही रहने दो क्योंकि स्मॉल एच मैंने शंकु की ऊंचाई यहाँ पे मान रखा है, ठीक है। चलिए आगे सॉल्व कर लेते हैं, यहाँ तक तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब करना क्या है, ध्यान दीजिए, एक हजार एक बटे छः को ज्यों का त्यों लिखो। यहाँ पे अब जो कुछ भी कैंसिल हो रहा है उसको कैंसिल करो। कैंसिल का मतलब सात से सात कैंसिल हो रहा है, दो से बाईस कैंसिल होगा, अर्थात दो एक का दो, दो एक का दो, इतना क्लियर हो गया। तो बचा क्या, ग्यारह सते सतहत्तर, अभी यहाँ पे भी कैंसिल हो रहा है, दो दो से दो कैंसिल, ठीक है। तो ग्यारह सते सतहत्तर और नीचे तीन दूनी छः, तो तीन दूनी छः कैंसिल कर दीजिए, ब्रैकेट बचेगा सेवन प्लस एच, तो सेवन प्लस एच कर दीजिए। अब देखिए नीचे बराबर में जब हर समान होते हैं तो क्या होता है, वो कैंसिल हो जाता है। तो यहाँ पर भी छः था, यहाँ पर भी छः था, यह क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। अब हम निकाल लेते हैं यहाँ पे सेवन प्लस एच, तो सतहत्तर कहाँ चला जाएगा, बटे में, अर्थात एक हज़ार एक बटे क्या हो जाएगा, सतहत्तर। यहाँ तक समझ में आया। चलिए इसको भी हम कैंसिल कर लेते हैं। कैंसिल करने का मतलब देखिए ग्यारह से कट जाएगा, ग्यारह एक सते सतहत्तर, और ग्यारह से काटेंगे तो ग्यारह नवा निन्यानवे, एक सौ है तो एक बचेगा ग्यारह हो जाए ग्यारह। देखिए फिर से समझिए, सा यहाँ पे सात ग्यारह से काटा ग्यारह सते सतहत्तर, और ग्यारह से काटेंगे ग्यारह नौ निन्यानवे, एक बचेगा ग्यारह हो जाएगा ग्यारह एक का ग्यारह, ठीक है। फिर सात से काटेंगे इसको तो सात एक का सात, दो बचेगा इक्कीस हो जाएगा, सात त्रिक इक्कीस, अर्थात कितना आ जाएगा पूरा कट के तेरह। तो सात प्लस एच बराबर हमें मिल गया कितना, तेरह। लेकिन हमें सात प्लस एच बराबर नहीं चाहिए, हमें सिर्फ चाहिए एच बराबर। तो सेवन को कर दो पंचांतर, अर्थात थर्टीन माइनस क्या हो जाएगा सेवन। तो यहाँ पर हमें मिल जाएगा अब क्या दोस्तों, एच। तो एच बराबर कितना मिलेगा, थर्टीन में से सेवन घटाएंगे तो सिक्स। अब सिक्स सेंटीमीटर ये शंकु की ऊंचाई हमें मिल गई है, ठीक है। शंकु की पूरी ऊंचाई कितनी है, सिक्स सेंटीमीटर। लेकिन हमसे शंकु की ऊंचाई नहीं पूछा है, हमसे पूछा है खिलौने की ऊंचाई, ठीक है। खिलौने की ऊंचाई। तो खिलौने की ऊंचाई को मैंने माना है कैपिटल एच, अर्थात कैपिटल एच बराबर शंकु की ऊंचाई है स्मॉल एच और त्रिज्या यानी वृत्त के यहाँ वो अर्धगोला जो है उसकी त्रिज्या मैंने स्मॉल are माना, ठीक है। तो एच बराबर आपका मिल जाएगा यहाँ पे मान एच, एच कितना निकला छः और प्लस त्रिज्या कितना था तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर, तो कैपिटल एच बराबर छः तीन नौ दशमलव पाँच सेंटीमीटर पूरे खिलौने की ऊंचाई हो जाएगी, ठीक है। तो पूरे खिलौने की ऊंचाई हमें मिल गया नौ दशमलव पाँच सेंटीमीटर, यही आपका हो जाएगा आंसर क्वेश्चन नंबर फोर का। क्लियर हो गया, समझ में आ गया दोस्तों। तो चलिए चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर फाइव। अब देखिए दोस्तों question number five, question number five में क्या बोल रखा है, ध्यान दीजिए। इसमें बोला है पानी पीने वाला एक गिलास चौदह सेंटीमीटर ऊंचाई वाले शंक एक शंकु के छिन्नक के आकार का है। दोनों वृत्ताकार सिरों के व्यास चार सेंटीमीटर और दो सेंटीमीटर हैं। इस गिलास की धारिता ज्ञात कीजिए। तो दोस्तों ऐसा भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है और पूछा जाता भी है और पूछे जाने का चांस भी है। जितने टाइप्स के मैं क्वेश्चनों को करा रहा हूं, अगर आप सबको तैयार कर लेते हो तो पक्का है दस नंबर इस एक्सरसाइज से आपको मिल जाएगा मेंसुरेशन से, ठीक है। तो चलिए समझ लेते हैं। मैंने आपको शुरू में बताया था क्वेश्चन को आप पहले पढ़ जाया करिए, तो आपने वो तो काम कर ही लिया है। अब हम सॉल्व करेंगे। बोला है क्या, पानी पीने वाला एक गिलास। तो पहले आप एक गिलास बनाइए, ठीक है। गिलास जानते हैं ना, जिसमें आप पानी पीते हैं, कुछ इस तरीके का होता है, अभी मैं बना बना के आपको समझाता हूँ, ठीक है। चलिए ग्लास कुछ इस तरीके से मान लीजिए आपका ये क्या है, एक ग्लास है, ठीक है। पानी पीने वाला मैंने एक ग्लास यहाँ पर बना दिया, ठीक है। ये मान लीजिए आपका एक क्या है, ग्लास है। चौदह सेंटीमीटर ऊंचाई, तो यानी इसकी जो ऊंचाई है हम केंद्र से लेंगे, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक की जो ऊंचाई है वो कितनी सेंटीमीटर है, चौदह सेंटीमीटर है, यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। तो इसकी ऊंचाई पूरी जो टोटल ऊंचाई है वो कितनी है, चौदह सेंटीमीटर। तो आप यहाँ पे लिख दीजिए चौदह सेंटीमीटर। चौदह सेंटीमीटर ऊंचाई वाले एक शंकु के छिन्नक के आकार का है। छिन्नक का मतलब जानते हो, अगर यहाँ पे चाहें तो एक शंकु हम ऐसे बना सकते हैं, ठीक है। अर्थात देखा जाए तो एक शंकु यहाँ पर कटा हुआ है, ऊपर भी चाहे तो एक शंकु हम यहाँ पर इस तरीके से बना सकते हैं, अर्थात ऊपर भी एक शंकु का कटा हुआ भाग है। तो वही जो कटा हुआ भाग होता है, ऐसे आकृति में जो कटा हुआ भाग छिन्नक के आकार का लगता है, तो उसी को हम शंकु के छिन्नक बोलते हैं, ठीक है, के आकार का है।
दोनों वृत्ताकार सिरों के व्यास, तो सबसे पहले ये बड़ा व्यास होगा, ये छोटा व्यास होगा, ठीक है। तो व्यास दिया है, हम यहां से त्रिज्या प्राप्त करेंगे, ठीक है। अर्थात व्यास क्या होता है, डी, डी वन बराबर दिया है तो इसे हम त्रिज्या प्राप्त करेंगे। डी वन बराबर दिया है चार सेंटीमीटर, तो त्रिज्या निकालेंगे अर्थात आर वन, ठीक है। तो पहली त्रिज्या होगी आर वन, आर वन बराबर क्या होगा, व्यास बटे दो तथा चार बटे क्या हो जाएगा दो, दो दूनी चार, अर्थात दो सेंटीमीटर यहां पर मिल जाएगा पहली त्रिज्या। तो ये जो होगी दोस्तों, ये त्रिज्या जो होगी बड़ी वाली, वो कितनी होगी, दो सेंटीमीटर की, ठीक है। इस ग्लास की जो पहली त्रिज्या होगी दोस्तों वो कितनी होगी, दो सेंटीमीटर की। अब दूसरी व्यास दिया है डी टू, दो सेंटीमीटर है, तो दो सेंटीमीटर दूसरा व्यास है, तो यहाँ पे हम are to प्राप्त कर लेंगे, अर्थात व्यास बटे दो, ठीक है। तो व्यास दो है और यहाँ बटे में दो हो जाएगा, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, दो एक का दो, एक सेंटीमीटर हमें यहाँ पे मिल जाएगा दूसरी त्रिज्या। तो लिख लीजिए एक सेंटीमीटर, दोनों त्रिज्याएं हमें मिल गई हैं, ठीक है। अब आपको करना क्या है, आपसे पूछा है गिलास की धारिता, तो गिलास के धारिता सिंपल सा है, सिर्फ फार्मूले पे सेट होगा, ध्यान दीजिए। बोला है गिलास की धारिता, तो गिलास की धारिता बराबर हम क्या लिख सकते हैं, ध्यान दीजिए। जो गिलास की धारिता है उसमें हम लिखेंगे शंकु के छिन्नक का आयतन। ये देखिए जो आकार है ये शंकु के छिन्नक के आयतन का आकार है, ठीक है। तो यहां पर हम लिखेंगे शंकु के छिन्नक का आयतन, ठीक है, शंकु के छिन्नक का आयतन। तो शंकु के छिन्नक के आयतन का फार्मूला आपको पता है, नहीं पता है, चलिए मैं बताता हूं। तो इसका फार्मूला होता है one upon three pi H, bracket में होता है आर वन का स्क्वायर प्लस are to का square plus R one into R two, bracket को कर दीजिए बंद। ये होता है इसका फार्मूला जब छिन्नक के, शंकु के छिन्नक के आयतन की बात की जाए तो, ठीक है। चले यहां से हम निकाल लें गिलास की धारिता। जो गिलास की धारिता है, ये गिलास कैसा है, शंकु के छिन्नक के आयतन के आकार का है, तो इसलिए शंकु के छिन्नक के आयतन का यहाँ पे लग गया फार्मूला, ठीक है। अब सॉल्व करेंगे तो वन बाई थ्री को ज्यों का त्यों लिखेंगे इंटू पाई है, तो पाई को आवश्यकता अनुसार हम बाईस बटे सात इसका मान ले सकते हैं, ठीक है, इंटू एच। तो एच है ये तो हमें पता है या नहीं है, पता है, क्या है, चौदह सेंटीमीटर। ऊंचाई जो दिया है वह चौदह सेंटीमीटर दिया, तो आप चौदह कर दीजिए। फिर आर वन का स्क्वायर, तो आर वन आपका कितना निकला है, दो सेंटीमीटर, ठीक है, अर्थात हम दो का क्या करेंगे, स्क्वायर प्लस are to का स्क्वायर, तो are to कितना मिला है यहां पे देखेंगे वन, तो वन का square plus R one into R two, अर्थात आर वन का मान दो, are to का मान एक, अर्थात दो इंटू क्या कर देंगे, एक कर देंगे, ठीक है।
चलिए अब यहाँ पे कैंसिल कर दीजिए, सात दूनी चौदह, या कट गया तो बाईस दूना कितना हो जाएगा चौवालीस, तो चौवालीस कर दीजिए, नीचे तीन है तीन कर दीजिए, ब्रैकेट के अंदर दो का स्क्वायर चार प्लस एक का स्क्वायर एक ही होता है और दो एक का दो कर दीजिए, ठीक है। चलिए यहाँ पर आप लिखेंगे चौवालीस बटे तीन, अब यहाँ पर लिखेंगे चार एक पाँच दो सात, तो इंटू में आप कर देंगे यहाँ पे सात, क्योंकि ब्रैकेट हटेगा तो इंटू ही लगेगा। अब ऊपर टोटल का कर दीजिए गुणा, सात चौके अट्ठाईस हासिल दो, सात चौके अट्ठाईस दो तीस, तो तीन सौ आठ बटे कितना हो जाएगा तीन। अब इसको तीन से पूरी को विभाजित कर दीजिए, जो आएगा वही क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं आपको भाग करके दिखा देता हूँ, नहीं तो आप कंफ्यूजन पड़ जाओगे, मैं डायरेक्ट आंसर लिखूंगा तो। तीन एक का तीन पूरा कैंसिल, जीरो बचेगा, जीरो में तो भाग जाएगा नहीं, तो यहाँ पे जीरो लग जाएगा, आठ उतरेगा, ठीक है। तो तीन दूनी छः, दो बचेगा, दशमलव लगेगा, जीरो बढ़ेगा, तीन छक्के अट्ठारह, दो बढ़े बचेगा, ध्यान दीजिएगा अट्ठारह दो बचेगा, फिर यहाँ पे जीरो बढ़ेगा, तीन छक्के अट्ठारह, ठीक है, फिर दो बचेगा, जीरो बढ़ेगा, अर्थात एक सौ दो दशमलव छः छः इसी तरीके से बढ़ेगा। इसको विभाजित करेंगे तो क्या हो जाएगा एक सौ दो दशमलव छः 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 ऐसे बढ़ता जाएगा, रिपीटिंग हो रहा है, ठीक है। तो आप क्या लिख सकते हो एक सौ दो दशमलव छः। और जब दशमलव के बाद अंक क्या हो, दशमलव का दशमलव के बाद दूसरा अंक अगर वो पाँच हो या पाँच से बड़ा हो तो पहले वाले अंक में एक क्या होता है जुड़ जाता है, अर्थात छः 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 का रिपीटिंग हो रहा है तो छः सात कर देंगे, ठीक है, यहाँ पे छः सात हो जाएगी, इसमें एक हम जोड़ देंगे, ठीक है। तो इतना होता है, आप जोड़ो चाहे मत जोड़ो, डायरेक्ट लिख दोगे तब भी सही है, ठीक है, जरूरी नहीं कि आप जोड़ ही दो। तो ये हो गया आपका क्या दोस्तों आंसर, अर्थात गिलास की धारिता यहाँ पे मिल गया। कितना गिलास की धारिता है एक सौ दो दशमलव छः सात क्या घन सेंटीमीटर। तो जो होता है धारिता आयतन जो होता है वो किसमें होता है, क्यूब में होता है, तो यहाँ पे मिल जाएगा इतना घन सेंटीमीटर, ठीक है दोस्तों। तो चलिए चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर सिक्स। अब देखिए दोस्तों question number six, question number six में बोल रखा है ठोस घनाभ जिसकी विमाएं 9 सेंटीमीटर इंटू ग्यारह सेंटीमीटर इंटू बारह सेंटीमीटर से तीन सेंटीमीटर व्यास वाली कितनी गोलियां बनाई जा सकती हैं। अब ध्यान दीजिए, एक घनाभ है, घन के आकार का है, जिसकी बीमाएं 9 सेंटीमीटर, 11 सेंटीमीटर और 12 सेंटीमीटर है, लेकिन उसको 3 सेंटीमीटर व्यास वाली गोलियां बनानी है और वो कितनी गोलियां बनाई जा सकती है वो हमें बताना। तो सबसे पहले जो जो दिया है उसको आप लिख लीजिए। देखिए क्वेश्चन काफ़ी सिंपल है, ज़्यादा इसमें कुछ करना नहीं, करना सिर्फ आपको इतना है कि जो जो वैल्यू दिया है वो लिख लीजिए। तो बीमा का मतलब लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई दिया है। घनाभ कुछ इस प्रकार से होता है, मैं घनाभ आपको बना के दिखा देता हूँ, यहाँ पे ध्यान दीजिए, कुछ इस प्रकार से आपका होता है घनाभ, ठीक है। तो यहाँ पर ये मान लीजिए आपका ये घनाभ है। अब घनाभ की क्या दिया है, मोटाई दिया है, ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर देखिए लंबाई दिया है, फिर ध्यान दीजिए उसके बाद चौड़ाई दिया है, फिर ऊंचाई दिया, ठीक है। तो इसी तरीके से हम यहाँ पे प्राप्त कर लेंगे क्या, सबसे पहले लंबाई। तो लंबाई क्या है, 9 सेंटीमीटर, तो यहाँ पे हमें मिल जाएगा 9 सेंटीमीटर लंबाई। चौड़ाई कितना है, 11 सेंटीमीटर, तो यहाँ बी बराबर मिल जाएगा 11 सेंटीमीटर। और ऊंचाई कितना है, एच, एच बराबर कितना, 12 सेंटीमीटर, ठीक है। तो ये तीन मान दिए गए हैं और यहाँ पर बोला है 3 सेंटीमीटर व्यास, अर्थात डी बराबर दिया है कितना, 3 सेंटीमीटर। तो इस व्यास से हम प्राप्त करेंगे त्रिज्या, तो अर्थात त्रिज्या बराबर होगा व्यास बटे दो, व्यास कितना है 3 और बटे में आप 2 कर देंगे, अर्थात त्रिज्या मिल गया तीन बटे दो सेंटीमीटर। क्लियर हो गया। चलिए घनाभ का हम बताते हैं यहाँ पे क्या, पहले आयतन, ठीक है। क्या करेंगे, पहले इस घनाभ का आयतन निकाल लेंगे। जब हमें घनाभ के आयतन मिल जाएगा तो हम उसके बाद गोल, गोलियों की बात किया है तो गोली का आयतन निकाल लेंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, गोलियों की संख्या बतानी है, तो घनाभ का जो आयतन है उसमें गोलियों की आयतन से भाग कर देंगे तो कितनी गोलियां बनेंगी हमें ये पता चल जाएगा। कैसे, ध्यान दीजिए। सबसे पहले ये घनाभ है तो घनाभ का ध्यान दीजिए, इसी को पिघला कर, इसी को क्या करना है, पिघला कर हमें गोली बनाना है। तो गोली कैसे बनेगा, पहले इसका पूरा आयतन तो निकाल लो। लिखो घनाभ का आयतन। तो घनाभ के आयतन का फार्मूला क्या होता है, लंबाई इंटू चौड़ाई इंटू ऊंचाई। तो लंबाई दिया है 9, चौड़ाई दिया है 11 और इंटू ऊंचाई दिया है कितना 12। तो इसका आप कर लो गुणा, ग्यारह नवा निन्यानवे और निन्यानवे में आप 12 से गुणा करो तो यहाँ पे लिखो निन्यानवे गुणते बारह, तो बारह नवा यहाँ पे ध्यान दीजिए बारह नौ एक सौ आठ, तो एक सौ आठ होगा, अर्थात आठ हासिल दस, बारह नौ एक सौ आठ, एक सौ आठ और दस कितना हो जाएगा एक सौ अट्ठारह, अर्थात कितना हो जाएगा ग्यारह सौ अट्ठासी घन सेंटीमीटर यहाँ पर आपको प्राप्त हो जाएगा क्या, घनाभ का आयतन। अब जब घनाभ का आयतन निकल गया तो इस घनाभ से कितनी गोलियां बनाई जा सकती हैं वो आपको बताना है। तो आप निकाल लो यहाँ पर गोलियों का भी आयतन, तो लिखिए यहाँ पर गोले का आयतन, ठीक है। गोलियां कैसी होंगी, गोले के आकार का, तो यहाँ पर लिखेंगे गोले का आयतन। गोले के आयतन का फार्मूला तो आपको पता होगा, four by three pi r क्या होता है, क्यूब होता है, ठीक है। तो अब मानों को यहाँ पे आप रखिए, फोर बाई थ्री को ज्यों का त्यों रखो, पाई का मान होता है बाईस बटे सात ज्यों का त्यों रखो, आर का क्यूब, तो आर का मान दिया है तीन बटे दो, तो इसको हम क्यूब है तो तीन बार हम यहाँ पर लिख सकते हैं, तीन बटे दो गुणते तीन बटे दो गुणते तीन बटे दो, ठीक है। तो तीन से तीन कैंसिल, दो दूनी चार और दो बचेगा, दो से दो कैंसिल और दो से काटेंगे बाईस तो ग्यारह दूना बाईस, अर्थात ग्यारह आ जाएगा, ठीक है। काटने का तरीका तो आपको पता होगा क्योंकि इसके पहले ऐसा काटा गया था। तीन त्रिका नौ और ग्यारह नवा कितना हो जाएगा निन्यानवे, और नीचे सिर्फ बच रहा है कितना दोस्तों, यहाँ पर देखा जाए तो सात बच रहा है, पूरी तरीके से कट गया। तो निन्यानवे बटा सात क्या हो जाएगा, घन सेंटीमीटर गोले का आयतन निकल गया। तो अब इसके घनाभ के आयतन में गोले के आयतन से आप क्या कर दो, भाग कर दो, गोलियों की संख्या हमें मिल जाएगी कि कितनी घनाभ से कितनी गोलियाँ बनाई जा सकती हैं। तो यहाँ पर हम लिखेंगे गोलों की संख्या या गोलियों की संख्या, ठीक है, गोलियों की संख्या। तो हमें बताना है गोलियों की संख्या। तो गोलियों की संख्या क्या करेंगे, सबसे पहले घनाभ का आयतन में, तो घनाभ का आयतन है ग्यारह सौ अट्ठासी, ठीक है, और नीचे हम किससे भाग करेंगे, निन्यानवे बटे सात से, निन्यानवे बटे सात से आप इसमें कर दो भाग, ठीक है, जो आएगा वही इसका क्या हो जाएगा, मान हो जाएगा आप कटने पिटने के बाद। चलिए कैसे काटा जाएगा ध्यान दीजिए, इसके बटे में एक मान लीजिए, क्योंकि जो बटे का बटा है ना एक ही है, ठीक है, ये पूरा मान एक ही है, तो बटे का बटा ऊपर जाएगा एक जाएगा, ये नीचे आएगा सात, इसमें गुणा हो जाएगा, अर्थात क्या हो जाएगा, देखा जाए तो हो जाएगा ग्यारह सौ अट्ठासी और नीचे सात का इसमें गुणा था, निन्यानवे गुणते क्या हो जाएगा सात। चलिए अब हम इसमें देख लेते हैं, और यहाँ पे ध्यान दीजिए दोस्तों, और सॉरी दोस्तों यहाँ पे बटे का बटा ये सात है ना, सात को ऊपर ले लीजिए, ठीक है, सात को आप क्या ले लीजिए, ऊपर ले लीजिए, ठीक है, क्योंकि ये बटे का बटा एक मत मानिए यहाँ पे, क्योंकि ये बटे का बटा है तो ये ऊपर चला जाएगा। तो इसको काटेंगे ग्यारह से ग्यारह नवा निन्यानवे, इसको काटेंगे ग्यारह से ग्यारह एक का ग्यारह जीरो, यहाँ अब आठ तो कटेगा नहीं, जीरो लगेगा, ग्यारह अट्ठे क्या हो जाएगा अट्ठासी। फिर इसको काट दीजिए आप, नौ से काटिए, नौ से काटेंगे नौ एक का नौ, एक बचेगा, नौ दूनी अट्ठारह, तो हो गया बारह, बारह हम गुणते सात करेंगे, बारह सत्ते कितना हो जाएगा चौरासी, क्या चौरासी गोलियां आपका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा, क्योंकि गोलियों की संख्या यहाँ पे निकल चुका है चौरासी, ठीक है। तो दोस्तों ये रहा क्वेश्चन नंबर सिक्स। चलिए क्वेश्चन हम आपको और बता देते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन, और इसके बाद इस एक्सरसाइज को हम समाप्त करते हैं। बच्चे का एक चैप्टर इसका और सांख्यिकी, उसको भी कल हम आपको बता देंगे अगले वीडियो में, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन को। अब देखिए दोस्तों question number seven, question number seven काफी इंटरेस्टेड क्वेश्चन है, और ऐसा क्वेश्चन तो हर साल ही पूछा जाता है, इसको तो कोई आप काट ही नहीं सकते कि ऐसा क्वेश्चन तो बराबर पूछा जा सकता है, इसको तो आपको तैयार करना ही करना है, ठीक है। अगर आप नहीं तैयार कर रहे हो तो आप बाद में पछताओगे, तो इससे अच्छा है कि आप तैयार कर लो, पछताने वाला काम मत करो, ठीक है। देखिए बोल रखा है एक खोखला गोला जिसका आंतरिक और बाह्य व्यास अर्थात बाहरी व्यास क्रमशः चार सेंटीमीटर और आठ सेंटीमीटर है, को पिघलाकर एक शंकु जिसके आधार का व्यास आठ सेंटीमीटर है बनाया जाता है। शंकु की ऊंचाई का वक्र पृष्ठ ज्ञात कीजिए। अर्थ अर्थ अच्छा, यहां पे आपसे पूछ ले रहा क्या वक्र पृष्ठ, तो काफी घुमा फिरा के बोला, क्वेश्चन को लंबा करते हुए बोला है। तो चलिए भैया हम भी सॉल्व इसको कर ही लेते हैं। बोला क्या है, एक खोखला गोला जिसका आंतरिक और बाहरी व्यास, तो आंतरिक व्यास को मान लेते हैं आप क्या मानते हैं दोस्तों, डी वन, ठीक है। व्यास को पहले क्या मान लेते हैं, डी वन। डी वन बराबर कितना दिया है, चार सेंटीमीटर, और डी टू बराबर कितना दिया है बाहरी व्यास को, आठ सेंटीमीटर। तो यहाँ पे हम मान लेते हैं आठ सेंटीमीटर, चार सेंटीमीटर और आठ सेंटीमीटर। तो डी वन बराबर चार सेंटीमीटर, तो यहाँ से हम निकालेंगे त्रिज्या, अर्थात आर वन बराबर डी वन कितना व्यास निकालेंगे, चार बटे दो करेंगे, दो दूनी चार, अर्थात यहाँ पे दो सेंटीमीटर पहली त्रिज्या हो जाएगी। और दूसरी त्रिज्या निकालेंगे तो आठ बटे हम क्या करेंगे, दो, दो चौके आठ, अर्थात चार सेंटीमीटर ये हो जाएगी दूसरी त्रिज्या, ठीक है। चलिए आगे बोला है, अब यहां पर को पिघलाकर एक शंकु जिसके आधार का व्यास आठ सेंटीमीटर है। अभी यहाँ पे शंकु की त्रिज्या निकाल लेते हैं हम, तो यहाँ पर देखिए शंकु की त्रिज्या, तो शंकु की त्रिज्या निकालने के लिए क्या करोगे, व्यास का आधा, तो व्यास कितना है यहाँ पे आठ, तो आठ का आधा कर दो तो दो चौके आठ अर्थात चार सेंटीमीटर ये निकल गया शंकु की त्रिज्या। और ये जो त्रिज्याएं निकली हैं वो गोले की त्रिज्याएं निकली, ठीक है। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, ये जो खोखला गोला है इसको पिघलाकर आप शंकु बना रहे हो, तो सबसे पहले आप लिखिए यहाँ पे खोखले गोले का आयतन, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, समझिएगा अच्छे से, खोखले गोले का आयतन। अगर ऐसा क्वेश्चन आता है तो क्या करेंगे, जैसे पिघलाने वाली बात जब की जाती है, जिस भी को, जिस आयतन को पिघलाया जाता है, जैसे गोले का आयतन हो या जैसा भी अर्ध गोले का आयतन हो, उसको पिघलाकर अगर जो दूसरा आयतन बनाया जाता है उस, उसको बराबर में लिख दिया करिए। जैसे लिखिए यहाँ पे शंकु का आयतन, ध्यान दीजिए, जैसा कि आपको पता है क्वेश्चन बता रहा है कि एक खोखला गोला है, तो खोखला गोला को मैं पिघला, गोला का जो आयतन होगा इसको पिघला कर मैं क्या बना रहा हूँ, शंकु बना रहा हूँ। तो जो गोला होगा पहला, जितना आयतन उसका होगा उतना आयतन तो शंकु का भी होगा ना, क्योंकि इसी को पिघला कर उतना है ना, तो जब इसी को पिघला कर उतना बना रहे हैं तो वही तो होगा। तो लिखिए खोखले गोले का आयतन बराबर शंकु का आयतन। तो अब यहाँ पर दोनों का फार्मूला रख दिया करिए। देखिए जब फार्मूला रखेंगे तो यहाँ से हमें पहले कुछ मान मिलने चाहिए। जब यहाँ पे कुछ मान मिल जाएगा तो यहाँ पे हमें मिल जाएगा, मान लीजिए हमें बताना है वक्र पृष्ठ। वक्र पृष्ठ बताने के लिए हमें क्या पता होना चाहिए दोस्तों, एल पता होना चाहिए। अभी एल भी नहीं पता है और एल तभी पता होगा जब ऊंचाई पता होगा। तो यहाँ से हम पहले ऊंचाई प्राप्त करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले लिखिए four by three pi bracket में क्या होता है, are to का क्यूब माइनस आर वन का क्यूब। ये फार्मूला होता है खोखले गोले का, ठीक है। और शंकु के आयतन का फार्मूला होता है one by three pi R square H. ये फार्मूला होता है शंकु के आयतन का, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ मान कैंसिल होगा, जिसको हम यहीं पे फटाफट कैंसिल करते हैं। देखिए बराबर में अगर नीचे हर समान दिखे तो उसको कैंसिल कर दिया करें, तीन से तीन कैंसिल हो जाएगा, पाई से पाई दोनों तरफ मिला है, पाई से पाई कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ पर बच रहा है फोर और यहाँ पे बच रहा है are to का क्यूब माइनस आर वन का क्यूब, ठीक है। बराबर में देखा जाए तो आर स्क्वायर एच बच रहा है, ठीक है।
हम ऐसा काम करते हैं, पहले मानों को रख लेते हैं। तो फोर को ज्यों का त्यों रहने दीजिए, are to का क्यूब, तो are to हमें मिला है चार, तो चार काम कर देंगे यहाँ पे क्यूब, तो चार का क्यूब माइनस आर वन, तो आर वन कितना है दो, तो यहाँ पे कर देंगे हम दो का क्यूब बराबर यहाँ पर आर स्क्वायर, अर्थात शंकु के त्रिज्या लगेगा। देखिए शंकु का आयतन लग रहा है तो हम शंकु की त्रिज्या लगाएंगे, शंकु की त्रिज्या क्या है चार, तो हम यहाँ पे लिखेंगे चार का स्क्वायर इंटू एच। ठीक है, चलिए आगे सॉल्व कर लेते हैं। तो चार ब्रैकेट में चार का क्यूब कितना होगा, चार चौके सोलह चौका चौंसठ, अर्थात चौंसठ माइनस दो का क्यूब, दो दूनी चार दूनी आठ, अर्थात क्या हो जाएगा यहाँ पे आठ बराबर चार का स्क्वायर सोलह गुणते कितना हो जाएगा एच। हम यहाँ से ऊंचाई प्राप्त कर लेते हैं, तो चलिए ऊंचाई हम यहाँ से प्राप्त कर लेते हैं। तो ऊंचाई क्या निकालेंगे, पहले इसको आप निकाल लीजिए, चार गुणते चौंसठ में से आठ घटाएंगे तो बचेगा छप्पन बराबर यहाँ पे हो जाएगा सोलह गुणते एच। एच निकालेंगे तो उधर सोलह बटे में चला जाएगा, अर्थात चार गुणते छप्पन बटे क्या हो जाएगा सोलह। ठीक है, तो यहाँ पे हो गया, आप चार से काटेंगे, चार चौके सोलह, चार से ये चार का यहाँ पे कट गया, ध्यान दीजिएगा दोस्तों अच्छे से, क्योंकि यहाँ पे क्या था चार और यहाँ पे चार गुणते छप यहाँ पे आ गया और ये सोलह, तो इसको मैंने काटा चार से चार, यहाँ चार चौके सोलह चार हो गया, अब चार से छप्पन को काटेंगे तो चौदह चौका छप्पन, अर्थात यहाँ पे एच बराबर आ जाएगा चौदह सेंटीमीटर। ठीक है, तो चौदह सेंटीमीटर हमारा हो गया ऊंचाई। हमें बताना है वक्र पृष्ठ, और वक्र पृष्ठ का फार्मूला होता है पाई आर एल। तो पाई पता है, आर भी पता है, लेकिन एल नहीं पता है। तो एल कैसे निकलेगा, तिर्यक ऊंचाई से। तो तिर्यक ऊंचाई यहां पर लिखिए, तिर्यक ऊंचाई। तो तिर्यक ऊंचाई का फार्मूला आपको पता है, नहीं पता है, चलिए बताता हूं। एल स्क्वायर बराबर होता है H square plus R square, ये फार्मूला होता है तिर्यक ऊंचाई का। तो यहां से हम प्राप्त करेंगे एल स्क्वायर बराबर, ये तिर्यक ऊंचाई को एल से व्यक्त करते हैं, एच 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 का स्क्वायर मतलब चौदह का स्क्वायर, ठीक है, प्लस आर का स्क्वायर। तो आर आपको कितना मिला, त्रिज्या कितना मिला था चार, तो यहां पे कर दो चार का स्क्वायर, ठीक है, आर का एल का स्क्वायर चौदह चौदह हम में एक सौ छियानवे, यानी चौदह का वर्ग कितना होता है एक सौ छियानवे, चार का वर्ग होता है सोलह, एक सौ छियानवे और सोलह जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा दो सौ बारह। ठीक है, यहां पर हमें मिल गया दो सौ बारह, लेकिन एल स्क्वायर बराबर मिला है, हमें एल स्क्वायर बराबर नहीं चाहिए, हमें चाहिए सिर्फ एल बराबर। तो एल स्क्वायर हटाएंगे तो इधर क्या लग जाएगा करणी, अर्थात दो सौ बारह, दो सौ बारह पे लग गया करणी। तो करणी से बाहर निकालने के लिए हम इसको करना पड़ेगा हमें गुणनखंड। तो दो सौ बारह का गुणनखंड करेंगे, दो से काटेंगे तो दो एक का दो नहीं कटेगा, दो छंग बारह, ठीक है, फिर दो से काटेंगे दो पंचे दस, दो तिया छः। अब तिरपन तो किसी से कटेगा नहीं, अर्थात इसको लिख सकते हैं करणी के अंदर दो गुणते दो गुणते तिरपन। आपको ये भी पता होना चाहिए जिसका जोड़ा बनता है करणी के अंदर वो बाहर हो जाता है, तो दो का जोड़ा बना दो बाहर, तिरपन अंदर ऐसे ही रह जाएगा। ठीक है, तो इतना सेंटीमीटर आपको मिल गया तिर्यक ऊंचाई। जब तिर्यक ऊंचाई और ऊंचाई मिल गया दोनों, देखिए यहाँ पे एल मिल गया और एच मिल गया, तो आसानी से आप क्या कर सकते हो दोस्तों, वक्र पृष्ठ निकाल सकते हो। तो आपसे पूछा था शंकु का वक्र पृष्ठ, तो आप यहां पर लिखेंगे शंकु का वक्र पृष्ठ, तो शंकु के वक्र पृष्ठ का फार्मूला होता है पाई आर एल, ठीक है। तो पाई का यहाँ पे पाई को रहने दीजिए, पाई को ज्यों का त्यों रख दीजिए, आर का मान कितना है चार, चार रख दीजिए, एल का मान निकला है कितना, दो करणी के अंदर तिरपन, तो तिरपन कर दीजिए, ठीक है। तो इसका आप गुणा करेंगे, चार दूनी आठ करणी के अंदर तिरपन, और ये पाई का मान पाई ही रहने दीजिए, ठीक है। चलिए इतना ही हम क्या कर देते हैं, आंसर कर देते हैं। आप पाई का मान रखना चाहो तो रख दो, इसलिए मैंने नहीं रखा क्योंकि यहाँ पे कुछ कट नहीं रहा था। तो वक्रपृष्ठ, सॉरी वक्रपृष्ठ का स्क्वायर होता है, यहाँ पे स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। तो आठ करणी के अंदर तिरपन पाई वर्ग सेंटीमीटर, ये हो गया क्वेश्चन नंबर सेवन का सोल्यूशन, ठीक है दोस्तों। तो इस दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। कैसा लगा है वीडियो? वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि आपका इस पर फ्री में पूरा कोर्स कराया जा रहा है दोस्तों। मैथ का एक चैप्टर और बचा है, उसको मैं अगले वीडियो में कराकर उसके बाद मैं इंग्लिश का आपका तैयारी कराऊंगा। अभी संस्कृत और आर्ट वाले बच्चे रह गए तो उनका भी मैं तैयारी करा दूंगा, ठीक है। जल्द ही जनवरी तक आपका पूरा सिलेबस हमें समाप्त करना है और जल्दी मैं समाप्त कर दूंगा, क्लियर रहे, ठीक है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों हम आपसे मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।